तो इस वीडियो में आप सीखेंगे daily spoken English to make your English fluent, to become fluent in English. So must watch this video till the end to improve your spoken English. Let's start the video. First sentence that we have
Is तुमने फ़ोन कब चेंज किया? When did you change your phone? When did you change your phone? तुमने फ़ोन कब चेंज किया या कब बदल लिया? ओके, नेक्स्ट है वो कैसे जाता है। ठीक है, किसी के बारे में पूछते हैं ना कि वो कैसे जाता है ऑफिस या फिर कैसे कहीं जाता है, तो आप बोलेंगे how does he go, how does he go, वो कैसे जाता है। ओके, नेक्स्ट इज उसने अपना भोजन कर लिया है या फिर उसने अपना खाना खा लिया है को आप इंग्लिश में बोलेंगे he have had his food, he have had his food, या फिर आप फूड की जगह मील भी बोल सकते हैं, दोनों का मतलब होता है भोजन या खाना। नेक्स्ट है वो हमें घर में नहीं घुसने देगा। Okay, he will not let us enter the house, he will या he'll, okay, not let us enter the house. Next is कब आपको इसकी आवश्यकता होगी या फिर कब आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी को हम इंग्लिश में बोलेंगे when you will need it, when you will need it. Okay, next है मैं तुम्हें ये नहीं करने दूंगा। ओके, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे I will not let you do this, I will not let you do this. Next है मेरे साथ ऐसा कभी मत करना या मेरे साथ ऐसा कभी मत करो को इंग्लिश में बोलेंगे never do this to me, never do this to me. Okay, next है मुझे मत सताओ, don't annoy me, don't annoy me. Okay, next है, नेक्स्ट है अपने हाथ अच्छे से साफ करो। ओके, उसको हम इंग्लिश में बोलेंगे वॉश योर हैंड्स प्रॉपरली, या फिर आप बोल सकते हैं wash your hands nicely. Okay, अपने हाथ अच्छे से साफ करो। नेक्स्ट है बहाने मत बनाओ। बहुत लोग होते हैं बहाने बनाते हैं, उसको आप इंग्लिश में बोलेंगे don't make excuses, don't make excuses. Okay, next है मेरे साथ मजाक कर रहे हो क्या? Are you kidding me, are you kidding me, मेरे साथ मजाक कर रहे हो क्या? ओके, नेक्स्ट है चुपचाप बैठे रहो, हिलो मत। ओके, बहुत बार हम बच्चों को बोलते हैं ना, तो आप इंग्लिश में बोलेंगे सिट स्टिल, यानी शांत रहो, चुपचाप बैठे रहो, डोंट मूव, हिलो मत। ओके, तो चुपचाप बैठे रहो, हिलो मत को बोलेंगे sit still, don't move. Next है वो निकल गया होगा को इंग्लिश में बोलेंगे he would have left, he would have left. Okay, next है दुर्व्यवहार मत करो या फिर बदतमीजी मत करो को इंग्लिश में बोलेंगे don't misbehave, don't misbehave. Okay, next है हमें घर जाना होगा, we will have to go home, we will have to go home, हमें घर जाना होगा। ओके, अब नेक्स्ट है मुझे दिखाओ तुम्हारी जेब में क्या है। शो मी का मतलब होता है दिखाना या प्रकट करना, तो मुझे दिखाओ, show me what is in your pocket, तुम्हारी जेब में क्या है या फिर तुम्हारे पॉकेट में क्या है। Okay, show me what do you have in your pocket, मुझे दिखाओ तुम्हारे पॉकेट में क्या है। ठीक है, नेक्स्ट है तुम या फिर आप यहाँ किस लिए हो या या फिर यहाँ किस लिए आए हो या फिर किस वजह से आए हो, इन तीनों के लिए हम इंग्लिश में बोलेंगे what are you here for. आप यहाँ पर किस लिए हो या फिर आप यहाँ पर किस लिए आए हो, what are you here for. ठीक है, अगला है नहीं मुझे कुछ मदद नहीं चाहिए को इंग्लिश में बोलेंगे no I don't need any help. No नहीं, I don't need any help, मुझे कोई मदद नहीं चाहिए। ठीक है, अब अगला है मैं अब आपको बर्दाश्त नहीं कर सकता को आप इंग्लिश में बोलेंगे I can't tolerate you now. I can't tolerate you now, मैं अब आपको बर्दाश्त नहीं कर सकता। फर्स्ट is जल्दी आओ, ये मोस्टली हम एक दिन में तो बोलते ही हैं जल्दी आओ, so you can say come fast, come fast. Okay, दूसरा है बातचीत बंद करो या बात मत करो को आप बोलेंगे stop talking, stop talking. Next है please to meet you, please to meet you, आपसे मिलकर खुशी हुई। ओके, नेक्स्ट है जल्दी ही फिर मिलेंगे, किसी को हम बोलते हैं ना जाते वक्त जल्दी फिर मिलेंगे तो बोलेंगे see you soon, see you soon. Okay, अगला है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं को आप बोल सकते हैं मेंशन not, mention not, कोई बात नहीं। ओके, ये आप तभी बोल सकते हैं अगर किसी ने आपको thank you बोला हो तो आप बदले में बोल दीजिए मेंशन not, मतलब कोई बात नहीं। ओके, अब अगला है ये मेरा सौभाग्य है को आप इंग्लिश में बोलेंगे it's my pleasure, it's my pleasure. ये भी आप किसी को thank you के बदले बोल सकते हैं। ओके, thank you के बाद as a reply. Okay, next है मुझे खेद है या मुझे दुख है को आप बोलेंगे I am so sorry, I am so sorry. Okay, अगला है ये सब आपका है या फिर इसे आप अपनी ही चीज़ समझें। जब कोई घर में आता है तो उसको हम ऐसा बोलते हैं कि अपना ही घर समझें या इनको अपनी ही चीज़ें समझें, तो आप बोलेंगे it's all yours, it's all yours. Okay, अगला है जैसी आपकी मर्ज़ी, ठीक है, उसको आप इंग्लिश में बोलेंगे as you wish, as you wish, जैसी आपकी मर्ज़ी। ओके, नेक्स्ट is धीरे बोलो, स्पीक स्लोली, स्पीक स्लोली, धीरे बोलो। ओके, अब इसमें नेक्स्ट है आराम से बैठो, आराम से बैठो को आप बोलेंगे sit comfortably, sit comfortably. Okay, next है सुनकर खुशी हुई, सुनकर खुशी हुई को आप बोलेंगे glad to hear, glad to hear, सुनकर खुशी हुई। अब इसमें नेक्स्ट है ग्लैड टू मीट यू, अगर आप किसको बोलना चाहते हैं आपसे मिलकर खुशी हुई तो आप बोलेंगे glad to meet you. Okay, glad to meet you. अब नेक्स्ट है बेशक, बेशक को आप इंग्लिश में बोल सकते हैं ऑफ कोर्स। ठीक है, अगर किसी ने पूछा है आओगे तो आप बोल दीजिए ऑफ कोर्स का मतलब बेशक आऊँगा। ठीक है, अब अगला है how lovely, कितना प्यारा है, किसी चीज़ की तारीफ़ के लिए आप ये वर्ड बोल सकते हैं। ठीक है, how lovely, कितना प्यारा है। नेक्स्ट है जल्दी करो। ओके, जल्दी करो, हरी अप, हरी अप, जल्दी करो। ओके, अगला तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, how dare you, how dare you, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। अगला है उसकी हिम्मत कैसे हुई, अगर आप बोलना चाहते हैं उसकी हिम्मत कैसे हुई, तो आप बोलेंगे how dare him, how dare him या फिर how dare हर, लड़कियों के लिए हर। अगला है ईश्वर की दया से, मतलब by the grace of God, मतलब जो भी है ज़िंदगी में ईश्वर की दया है, whatever we have it's by the grace of God, ठीक है। अगला है कितना घिनौना है, यानी कोई चीज़ गंदी होती है ना तो आप बोल सकते हैं how disgraceful, how disgraceful. अब इसमें अगला है बहुत बढ़िया, कई बार हमें तारीफ़ करनी होती है ना, बहुत बढ़िया, तो आप बोल सकते हैं एक्सीलेंट, एक्सीलेंट, ठीक है। नेक्स्ट is चुप रहिए, चुप रहिए को आप बोल सकते हैं प्लीज़ क्वाइट, बी क्वाइट या कीप क्वाइट या शट अप। इन चारों का मतलब होता है चुप रहो या चुप रहिए, ठीक है। जो भी आपको कंफर्टेबल लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मैं बस आ रहा हूँ, I am just coming, I am just coming, मैं बस आ रहा हूँ, ठीक है। अगला है बस काफ़ी है, दैट्स इनफ, दैट्स इनफ, इतना काफ़ी है या बस काफ़ी है, दैट्स इनफ। इनफ का मतलब होता है काफ़ी। अगला ख्याल रखना, किसको बोलते हैं ना अपना ख्याल रखना, तो आप बोलेंगे टेक केयर, टेक केयर, ठीक है। नेक्स्ट इज और कुछ, कई बार हम किसी को पूछते हैं ना और कुछ चाहिए, तो आप बोलेंगे एनीथिंग एल्स, एनीथिंग एल्स, और कुछ, ठीक है। Next is not a bit, थोड़ा भी नहीं या फिर थोड़ा सा भी नहीं, नॉट अ बिट, ठीक है। अगला है कल मिलते हैं को आप इंग्लिश में बोलेंगे see you tomorrow, see you tomorrow, कल मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज कोई बात नहीं, नेवर माइंड, यानी कि जो हो गई सो हो गई, वो बात भूल जाओ, कोई बात नहीं, never mind, okay. Next is दूसरों को परेशान ना करें या दूसरों को परेशान मत करो को आप बोलेंगे don't disturb others, don't disturb others. अगला है काम से जी मत चुराओ, don't shirk work, don't shirk work, okay. अगला है इसकी कितनी कीमत है या फिर इसकी कीमत कितनी है, how much it cost, how much it cost या फिर ये कितने का है, ओके। अगला है गैस ख़त्म हो गई है, the gas has finished, the gas has finished, ठीक है। नेक्स्ट इज सभी उंगलियां एक जैसी नहीं होती है, ठीक है। इसको आप इंग्लिश में बोलेंगे all fingers are not alike, all fingers are not alike, सभी उंगलियां एक जैसी नहीं होती है। अगला है हवा चल रही है को आप इंग्लिश में बोलेंगे the wind is blowing, the wind is blowing, wind का मतलब होता है हवा। अगला है नॉट अ बिग डील, कोई बड़ी बात नहीं है, नॉट अ बिग डील, कोई बड़ी बात नहीं है। अगला है कोई आया है क्या? Has someone come? कोई आया है क्या? Has someone come? Okay, next, वह फरार हो गया को आप बोलेंगे ही एब्सकॉन्डेड। ही एब्सकॉन्डेड, वह फरार हो गया। नेक्स्ट इज ये काम करो। Do this work. Do this work, यह काम करो, ठीक है। नेक्स्ट इज ये काम होने दो। Let this work be done. ये काम होने दो। Let this work be done, ठीक है। अगला है उसकी मदद करो को आप बोलेंगे हेल्प हिम अगर लड़का है, और अगर लड़की है तो आप बोलेंगे help her. Okay, help him या हेल्प हर। और अगर आप बोलना चाहते हैं मेरी मदद करो तो आप बोलेंगे हेल्प मी। हेल्प मी। अगला है व्हाट आर यू थिंकिंग, आप क्या सोच रहे हो। What are you thinking, आप क्या सोच रहे हो। अगला है कोई समस्या है क्या? Is there any problem? Is there any problem?